आज की डेट में क्रिप्टो बाजार की, Crypto Market की जो सिचुएशन है वो इतनी ज़्यादा बुलिश है, इतनी अच्छी सिचुएशन है। आप देखो 2023 जनवरी मंथ से पंप शुरू हुआ था बिटकॉइन का, क्योंकि अगर मैं नवंबर 2022 की बात करता हूँ और दिसंबर की बात करता हूँ, पंद्रह सोलह हज़ार तक लेवल चले गए थे बिटकॉइन के, सोलह हज़ार पे शुरू किया था 2023। आज बिटकॉइन 47,000 डॉलर पे अभी चल रहा है, लेकिन हाई क्या लगाया है, अगर आप यहाँ पे हाई देखेंगे 48,969, यानी लेवल्स 49,000 डॉलर तक भी पहुँच गए हैं। 48 को तो कहीं पीछे छोड़ दिया, और हमने पहले कहा था 48,300 500 को हिट करेगा तो 50,000 जाने के चांसेस पूरे हैं। 50,000 हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले एक गेम, और ये गेम क्यों हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। सबसे पहला bullish momentum bitcoin spot ETF approval को लेके, जब इतना बड़ा मार्केट के अंदर अप्रूवल मिल गया तो बिटकॉइन के लिए बहुत अच्छी बात है, नो डाउट, ठीक है। लेकिन आज इवनिंग में Cpi नंबर्स भी आए और Cpi numbers 3.2% एक्सपेक्टेड थे, लेकिन जो Cpi नंबर्स आए हैं वो कितने आए हैं, 3.2% से थोड़ा सा बढ़ के आया है 3.4%, यानी बढ़ के आया तो क्या सेंटीमेंट बना कि डंप होगा, लेकिन डंप नहीं हुआ। क्या हुआ, प्राइस बढ़ा, लिक्विडेशंस किए, जो यहाँ पे डंप हुआ था, लेकिन यहाँ पे जो ट्रेड्स लगे शॉर्ट के उनको लिक्विडेट किया और अब यहाँ पे लेवल थोड़ा नीचे जा रहा है। तो ये पंप डंप लिक्विडेशन भी करके जाएगा, बिटकॉइन 50,000 को भी हिट करेगा, क्योंकि जब 49 के करीब पहुंच गया तो 50,000 की ट्रेड ज़्यादा लगने लग गई, लॉन्ग्स की ट्रेड, और उनको यहाँ पे सफाया कर दिया 47,600 डॉलर तक आके। एक तरफ बिटकॉइन स्पॉट ETF अप्रूवल की अच्छी न्यूज़, बड़ी न्यूज़, दूसरी तरफ Cpi नंबर थोड़ा बढ़ के आया और मार्केट में बिटकॉइन ने दिखा दिए 49,000 डॉलर तक के लेवल। 50,000 की अब बात दूर नहीं रह गई है, अब वो टाइम दूर नहीं है, वो दिन दूर नहीं है जब 50,000 डॉलर भी हम बिटकॉइन को देखेंगे। 50,000 फाइनली काफ़ी टाइम के बाद, एक लॉन्ग टाइम के बाद, क्योंकि 2022 में 50,000 से गिरा था और अब फाइनली 50,000 को हिट करने जा रहा है बिटकॉइन, दो साल आई थिंक डेढ़ दो साल के बाद, ठीक है। बिटकॉइन स्ट्रॉन्ग है, Crypto Market बुलिश है बिटकॉइन की वजह से। तो जहां बिटकॉइन 49,000 डॉलर पे पहुंच गया है, बात करेंगे कुछ गेनर्स के, बायबिट के टॉप गेनर्स, Binance के टॉप गेनर्स। आज कौन से कॉइन्स अच्छा पंप कर रहे हैं? इथीरियम बुलिश, क्योंकि 2600 डॉलर को ब्रेक किया इथीरियम ने और अच्छी रेंज इथीरियम की, जैसा हमने डिस्कस किया था कि वेल्स खरीद रही हैं इथीरियम को, रिजल्ट दिखने लग गए इथीरियम पे, उसकी वजह से ईटीसी इथीरियम क्लासिक को हमने नवंबर मंथ की लिस्ट में ऑलरेडी रखा था।
तो ईटीसी आज 50% तक पंप हुआ है। तो ये सारे नए कॉइन्स आए हैं। अगर आप देखोगे सिनैप्स नया कॉइन है, पेंडल नया है, सुई अभी रिसेंटली Binance पे आए हैं, ये सारे कॉइन एक्स ए आई, जीटो, ये सारे आज अच्छे पंप हो रहे हैं। Binance लॉन्च पैड, लिस्टिंग्स और लॉन्च पूल के कॉइन्स इस गेनर लिस्ट में। और ये दूसरी गेनर लिस्ट है यहाँ पे अगर हम देखें बायबिट की, इसमें भी ईटीसी सबसे ऊपर चल रहा है, ईएनएस है टॉप पे। उसके बाद आता है मी लेडी मीम कॉइन। मीम कॉइन्स में अगर हम देखें लेडीज़ में हम काफ़ी महीनों से देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा मूवमेंट अच्छा आ रहा है, तो थोड़ा लेडीज़ के ऊपर नज़र रखें अगले बुलरन के लिए, ठीक है। उसके बाद रैट चल रहा है, नए कॉइन्स, बॉन्ग चल रहा है ऊपर, सिली चल रहा है जो अभी रिसेंटली सोलाना के ऊपर अच्छा पंप हुआ। उसके बाद मायरा भी अच्छा पंप हुआ रिसेंटली और फिर से पंप हो रहा है, और बेक, ये सारे टॉप गेनर्स हैं आज के बिटकॉइन के साथ साथ। जब मार्केट के अंदर इतना कुछ हो रहा हो और Twitter एक्स के ऊपर क्रिप्टो मार्केट बिटकॉइन छाए ना, ऐसा नहीं हो सकता। Twitter पे कंटिन्यू ट्रेंड हो रहा है, बिटकॉइन ईटीएफ बिटकॉइन ट्रेंड हो रहा है, बिटकॉइन बहुत सारी लिस्ट में टॉप पे आ रहा है। तो इस टाइम पे मार्केट काफ़ी ज़्यादा बुलिश है, बिटकॉइन ईटीएफ ट्रेंड हो रहा है, यूएस सीपीआई जो डेटा आ चुका है 3.4%। तो कुछ बड़े अपडेट्स मार्केट के अंदर चल रहे हैं और बड़े अच्छे अपडेट्स हैं। Spot bitcoin ETF trading volume surpasses 1.7 billion dollar in the first hour of listing. और ब्लूमबर्ग ने ये अंदेशा भी जताया कि फर्स्ट डे के ऊपर जो ईटीएफ अप्रूव हुए हैं, अगर हम उनकी ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करें तो 4 बिलियन डॉलर आने का अंदेशा है फर्स्ट डे के ऊपर, 4 बिलियन डॉलर। तो अच्छा वॉल्यूम भी आ रहा है, अच्छा पैसा भी आ रहा है और एक तरफ दूसरी तरफ बिटकॉइन के ईटीएफ अप्रूव भी हो गए हैं। तो इससे बड़े आ, मार्केट के लिए अच्छे संकेत, अच्छे सिग्नल हो नहीं सकते। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है यहाँ पे Bitgert को लेके। Bitgert की सोलर डेक्स के साथ एक यहाँ पे पार्टनरशिप समझ लीजिए। Happy to announce the Solar will be integrating Bitgert B-Rise into the upcoming V2 DEX. Next update आ रहा है फ्लॉकी इनो को लेके। Floki and TokenFi partner up with Durban Super Giants. तो एक और पार्टनरशिप यहाँ पे, ठीक है, Floki and its sister token TokenFi. TokenFi और फ्लोकी दोनों की पार्टनरशिप हुई है Durban Super Giants cricket team के साथ, है ना। और फिर से यहाँ पे मार्केटिंग को लेके, और ये मार्केटिंग प्लान चलेगा इनका, reaching large diverse audience across India. तो India, South Africa, the United State, United Kingdom, Australia and New Zealand. तो फिर से इतने 78 million cricket fans across the world, तो अच्छी खासी यहाँ पे फिर से लोगों की नज़र में जाने वाला है डरबन सुपर जायंट के साथ पार्टनरशिप फ्लॉकी एंड टोकन फाई की। नेक्स्ट अपडेट है shiba inu को लेके। shiba inu एक बड़ा पंप, एक बड़ा जंप ज़रूरी है और वो कभी भी आ सकता है, जो shiba inu को 0.4 टाइम 0, 2 और 3 के लेवल पे लेके जा सकता है, ठीक है।
और थोड़ा सा अलर्ट रहें, रिसर्च करते रहें, ठीक है, और बिना रिसर्च के कोई भी Crypto Market में ना खरीदें। तो बिल्कुल बिटकॉइन स्पॉट ईटीएफ का अप्रूवल मिल गया। ऐसे में Elon Musk बात ना करें बिटकॉइन की, कुछ उनकी तरफ से अपडेट ना आए और कुछ ना कहें क्रिप्टो को लेके, तो ऐसा नहीं हो सकता। Elon Musk ने डेफिनेटली कुछ कहा है और कैथी वुड के साथ, मतलब यहाँ पे एक जो है Twitter स्पेस के ऊपर Elon Musk ने आ, कुछ कहा है। Elon Musk spark debate on cryptocurrency use on Mars. Elon Musk एक यहाँ पे जो है मार्स के ऊपर, आपको पता है एक ड्रीम है Elon Musk का कि मार्स के ऊपर भी लाइफ हो। मार्स यानी जैसे हम क्रिप्टो टू द मून कहते हैं, क्रिप्टो चांद पर, लेकिन अब crypto to the Mars, bitcoin to the Mars, एक तरह से बिटकॉइन को मार्स पे ले जाने के कुछ इस तरह के अपडेट। और Elon Musk discuss cryptocurrency use on Mars, कहाँ पे? मार्स के ऊपर, मंगल के ऊपर। और Musk highlight transaction time challenge for bitcoin on Mars, bitcoin को लेके बात की है, मार्स के ऊपर उनका एक ड्रीम है। अब वो कब होगा, कैसे होगा, क्या सच में बिटकॉइन को लेके जाएंगे, कैसे लेके जाएंगे, क्या कुछ होगा, ये बहुत इंटरेस्टिंग यहाँ पे कुछ इंडिकेशन दिए Elon Musk ने। और potential solution including lightning network for faster transactions. तो जहाँ कैथी वुड के कुछ बड़ी बातें कही हैं, वहीं दूसरी तरफ कैथी वुड ने भी बड़ा प्रेडिक्शन पहले ही कर रखा है ऑलरेडी। फिर से यहाँ पे एक bold prediction, Cathie Wood bold prediction for bitcoin future. मतलब बिटकॉइन आज से पाँच छः साल बाद, 2024 शुरू हो चुका है, छः साल बाद 2030 तक 1.5 मिलियन डॉलर एक बिटकॉइन की कीमत होगी। Cathie Wood discusses bitcoin potential and personal strategy. काफ़ी ज़्यादा बुलिश दिख रही है बिटकॉइन को लेके। और Wood predict bitcoin could reach 1.5 million dollar by 2030, यानी एक बिटकॉइन की कीमत करोड़ों की हो जाएगी। आज भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, नो डाउट अभी और बढ़ने वाली है। 2024 नए हाई वाला ईयर है, 25 में भी पीक लगेगा, मतलब लाखों में कीमत जाने वाली है, लेकिन करोड़ों में होगा बिटकॉइन का प्राइस। ये एक बहुत बड़ा प्रेडिक्शन। और जिस तरह से मार्केट चल रही है, हर चार साल की साइकिल चल रही है, तो डेफिनेटली जो अगले दो बुलरन आएंगे, है ना, क्योंकि चार साल में दो साल अच्छे निकलते हैं बुलरन वाले, और वो जब टाइम आएगा तो 1.5 मिलियन डॉलर भी रीच कर लेगा, ये कहना है कैथी वुड का। किसी भी क्रिप्टो में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। बिना रिसर्च के कोई भी क्रिप्टो ना खरीदें, फोमो ना करें, ठीक है। और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।